हेलो दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं विजय केडिया सर के एक पोर्टफोलियो के स्टॉक्स की, जो कि यहाँ पर बेच चुके हैं बट अभी तक था। तो रामको सिस्टम की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, RAMCO Systems Ltd. आपने सुना भी होगा और मैंने भी यहाँ पर, अगर मैं वीडियो पे जाऊंगा और यहाँ पर डालूंगा रामको सिस्टम, ठीक है, तो आपको यहाँ पर पता चलेगा। बड़ी वीडियो बनाई थी लास्ट ईयर, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए दो साल पहले ये वीडियो बनाई है ना, दो साल पहले यहाँ पर बड़ी रामको सिस्टम से रिलेटेड मैंने बातें करी थी, टारगेट ही बताए थे, टारगेट हिट भी हुए थे, उसके बाद शेयर यहाँ पर नीचे गिरता हुआ भी नजर आया था। तो अलग अलग यहाँ पर उसी तरीके का खेल चलता रहता है, ठीक है। विजय केडिया सर की बात करूं तो उन्होंने सेवेंटी फाइव रुपीज के भाव से इस शेयर को यहाँ पर ले रखा था, ठीक है ना, सेवेंटी फाइव रुपीज के भाव से इस शेयर को ले रखा था। एक अच्छी खासी इस शेयर में तेजी भी हुई और इस शेयर ये सात सौ छियासठ तक पहुंचा भी। उन्होंने थोड़ा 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 माल निकाला, एक साथ वो भी नहीं निकाल पाए। तो इसका मतलब क्या है, उन्हें भी नहीं पता बॉटम कब बनेगा, उन्हें भी नहीं पता टॉप कब बनेगा। और लास्ट उन्होंने लास्ट क्वार्टर में यहाँ पर इस पर्टिकुलर शेयर से कंप्लीटली एग्जिट लिया। तो अगर बात करें यहाँ पर बीच बीच में एग्जिट लिया, फिर भी यहाँ पर उन्होंने तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ रुपए के भाव तक यहाँ पर पचहत्तर रुपए वाले शेयर को बेचा। तो इस चीज को याद रखिए, अच्छे शेयर को लोगे पैसा बनेगा, टाइमली एंट्री टाइमली एग्जिट दोनों चीज करना पड़ेगा। और जैसे ऐसे चीजें ऊपर जाती है ना, साथ साथ स्टॉप लॉस को भी ट्रेल किया जाता है और बेचा भी जाता है, खरीदा भी जाता है, वो सब चीजों से रिलेटेड बातें करेंगे, ठीक है। वीडियो में आगे बढ़ते हैं, जानते हैं रामको सिस्टम करता क्या है, बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चीजों को सीखे, जितना चीजों को सीखेंगे उतना अपने आप को एक्सपर्ट बनाएंगे। और यहाँ पर सीखने का तरीका वीडियोस है, जाके वीडियोस को देखिए। और यहाँ पर कल की वीडियो बनाई थी, आप लोगों ने कुछ भी नहीं देखा, ठीक है, शायद जस्ट because यहाँ पर सीखने के लिए कुछ नहीं होगा इसलिए नहीं देखा, बट मेरे हिसाब से सीखने के लिए बहुत कुछ था जो मैंने यहाँ पर इस वीडियो को बनाया और वैसा होता हुआ नजर आया, वो भी आप यहाँ पर सीख सकते थे, ठीक है। यहाँ पर सीख सकते थे इन दोनों स्टॉक्स के बारे में कि मैं एग्जैक्टली क्या कह रहा हूँ, बट ठीक है, कोई परेशानी नहीं है, वो आपकी मर्जी है, ठीक है। और सीखने का दूसरा तरीका है double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven नंबरों पर कॉन्टैक्ट करो। और यहाँ पर कोर्स कराया जाता है, बारीकियाँ सिखाई जाती है, क्यों, क्या, कैसे, किस लिए लेना है शेयर, कब लेना है, किस लिए लेना है, कौन सा शेयर लेना है, वो सारे आंसर यहाँ पर दिए जाते हैं। Basics to advance technical research fundamental, एक बार इस कोर्स को जिसने कर लिया, दुनिया की किसी भी मार्केट में जाएगा, काम करेगा, पैसा बनता हुआ नजर आएगा। फीस फिफ्टीन थाउजेंड नहीं रही, ओल्ड फीस है, बीस हजार रुपए का भी ये कोर्स हो चुका है, ठीक है। और थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग, एक बार कोर्स करने के बाद पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। WhatsApp group है, बारह सौ रुपये पर मंथ देख के WhatsApp group में ऐड हो सकते हैं, जहां पर अपने रिसर्च स्टॉक्स केवल डालता रहता हूँ, ठीक है, और आपको बताता रहता हूँ ये अच्छा स्टॉक है या नहीं है। इसके अलावा हम बात करें, इन नंबरों पर कॉन्टैक्ट करोगे और अगर पोर्टफोलियो साइज चार लाख, पांच लाख और पचास लाख, एक करोड़ जितना ही बड़ा है, इन नंबरों पे कांटेक्ट करोगे, साथ में काम करोगे तो पैसा आपका डेफिनेटली पीछे पीछे बनता हुआ नजर आएगा, बट टाइम देना पड़ेगा, three months minimum. Three months में मैं केवल आपको इतना ही बता पाऊंगा कि हाँ शेयर यहाँ पर चल रहा है, और छह महीने एक साल तक रुकोगे तो शायद वो शेयर आपको 50 परसेंट या सौ परसेंट तक के रिटर्न दे सकता है, ठीक है। बट याद रखिए अकॉर्डिंगली जैसे जैसे बताऊं उस तरीके से काम करना पड़ेगा, तब यहाँ पर पैसे बनेंगे। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीजों को सीखना है और नंबरों को नोट कर लीजिए। रामको सिस्टम की बात करें तो यहाँ देखिए, having multi-tenant cloud and mobile-based enterprises software in HR and global payroll, ERP and uh, M&E MRO for aviation. तो एविएशन से रिलेटेड ये कंपनी काम करती है। The company is a part of the Ramco group और यहाँ पर 1800 प्लस इनके यहाँ पर एम्प्लॉइज है स्प्रेड अक्रॉस, जो कि चौबीस सौ ट्वेंटी फोर ऑफिस ऑफिसेज ग्लोबल जो इनके ऑफिस है उसमें यहाँ पर फैले हुए हैं। बात करें तो अलग अलग पोर्टफोलियो साइज है, इंडिया से भी आता है, अमेरिका से भी आता है, यूरोप से भी आता है। इनकी revenue Middle East, Africa and APAC से भी आता हुआ दिखाई देता है। क्लाइंट की बात करें Dabur, DLF, Swachh, Standard Chartered, Honey Honeywell, तो मोस्टली मोस्टली कंपनी यहाँ पर क्या है इनके क्लाइंट है। तो एक बार इनकी वेबसाइट पर जाइए, विजिट करिए, पता चलेगा यहाँ पर कंपनी क्या करती है, ठीक है। बाकी यहाँ पर पता किससे चलता है, पता चलता है बैलेंस शीट से। यहाँ पर देख सकते हैं इनके कस्टमर जो 35 अलग अलग कंट्रीज में यहाँ पर फैले हुए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी किस तरीके से काम कर रही है, एक बार जाके इनके बारे में पढ़ लीजिए। रामको सिस्टम की बात करें तो स्मॉल कैप शेयर है। जब स्मॉल कैप की बात करूं तो रोलर कोस्टर राइड के लिए तैयार हो जाइएगा। जब पैसे बनेंगे तो मल्टी बैगर बनेंगे, शेयर भागेगा तो अच्छा खासा भागेगा। ये देखिए जब भागेगा अच्छा खासा भागेगा, बट जब गिरेगा तो उसी तरीके से गिरेगा कि 50% आपकी वैल्यू खत्म, 50% से ज़्यादा की वैल्यू खत्म, ठीक है। बट जब भागेगा तो अच्छा भागेगा। तो चीज़ों को टाइम पे अच्छे से पकड़ोगे पैसा बनेगा। इसके अलावा तीन सौ सैंतीस रुपये का हाई है, एक सौ इक्यावन रुपये की बुक वैल्यू यहाँ पर दिखाई दे रखी है। नेगेटिव आर ओ सी आर ओ ई, पहली बात तो लॉन्ग टर्म के मतलब से अभी ये शेयर बना नहीं है। डेट फ्री शेयर है, कोई प्लेजिंग नहीं है, तो कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स भी यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर हम बात करें टॉप, तो इस शेयर ने टॉप सात सौ आठ सौ रुपये का लगा रखा है, ठीक है। यहाँ पर हम देखेंगे तो ये टॉप हजार रुपये तक का लगा रखा है इसने 2015 में। और उसके बाद यहाँ पर अभी फिलहाल में कोविड के बाद जब लगाया था तो छः सौ सात, छः सौ सात सौ रुपये के आसपास का लगाया था। और हम यहाँ पर बात करें ईयरली बेसिस पे कंपनी का परफॉर्मेंस, तो कंपनी का परफॉर्मेंस यहाँ पर आप देख सकते हैं। कंपनी का परफॉर्मेंस एज सच कुछ खास नजर नहीं आता, ठीक है। ऐसा कुछ यहाँ पर नजर नहीं आता कि कंपनी ने कुछ तोड़फोड़ मचा दिया हो, बट स्टिल यहाँ पर हम बात करें पिछले कुछ कुछ क्वार्टर की तो अच्छा खासा यहाँ पर सेल्स आई है, बट साथ साथ कंपनी इतना एक्सपेंस कर देती है कि कंपनी को प्रॉफिट होना मुश्किल हो जाता है। तो कंपनी यहाँ पर आप देखोगे नेगेटिव यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, मार्जिन यहाँ पर नेगेटिव है, ठीक है। और जब कंपनी पॉजिटिविटी थी तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि शेयर भी अच्छा खासा पॉजिटिव तरीके से भाग भी रहा था।
ईयरली बेसिस पे यहाँ पर नेट यहाँ पर नेट प्रॉफिट वैसे क्वार्टरली बेस पे देखें तो अगेन यहाँ पर आप देखोगे कि नेगेटिव है। तो आप सोच रहे होगे कि सब चीज नेगेटिव है, कंपनी बेकार परफॉर्म कर रही है, तो मैं ये शेयर बता क्यों रहा हूँ। तो जब मैं टेक्निकल पे आऊंगा ना तब मैं आपको बताऊंगा कि मैं ये शेयर बता क्यों रहा हूँ। इसके अलावा ईयरली बेस पे बात करें तो ईयरली बेसिस पे कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है। तो लॉन्ग टर्म के विजन से इसलिए कह रहा था कि लॉन्ग टर्म के मतलब से ये शेयर बनता नहीं है, सही टाइम पे एंट्री और एग्जिट, इस यही कंपनी का सिंपल मोटो होना चाहिए। नेट प्रॉफिट की बात करें, कंपनी का नेट प्रॉफिट घाटे में है और हाईएस्ट एवर घाटा यहाँ पर दिखा रही है, तो लॉन्ग टर्म के विजन से है ही नहीं, पहले ही बता चुका हूँ। रिजर्व्स है कंपनी के पास, बोरिंग यहाँ पर कंपनी की बढ़ रही है और 12 करोड़ का कैश इन्वेस्टमेंट है और कैश भी पड़ा हुआ है 68 करोड़ रुपीस का। इसके अलावा देखोगे तो प्रमोटर्स है जो 54 से यहाँ पर इस साल में लगभग 2% की हिस्सेदारी कम करी है। बट अचानक यहाँ पर हुआ है कि एफ I I's जो एफ फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स है वो यहाँ पर 7.83, 7.98 यहाँ पर खरीदते हुए नजर आए हैं। तो एक ये रीजन है कि मैं इस शेयर को यहाँ पर इंडिकेट कर रहा हूँ। डी I की होल्डिंग थोड़ी सी कम हो रही है और साथ में पब्लिक की होल्डिंग की बात करें वो कम होती हुई नजर आ रही है। और जब ये होल्डिंग्स कम होती है ना तो कहीं ना कहीं पॉजिटिविटी भी यहाँ पर नजर आती है। इसके अलावा विजय केडिया सर थे इसमें, ठीक है, पहले इन्होंने हिस्सेदारी बढ़ाई, टॉप पर भी इन्होंने शेयर खरीदे, ठीक है, जब शेयर गिरने लग गए तब भी खरीदे और उसके बाद देखोगे यहाँ पर लगातार फॉल आता हुआ नजर आया, अब कुछ नहीं हो सकता तो उन्होंने शेयर को यहाँ पर Completely एग्जिट कर दिया है मार्च 2023 में। तो इस चीज को आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर एक और शख्स है, उन्होंने भी यहाँ पर अच्छे खासे शेयर खरीद रखे हैं। यहाँ पर हम बात करें कंपनी की तो यहाँ पर देखिए दो हज़ार बाइंग सेलिंग यहाँ पर होती ही रहती है, ब्लॉक डील आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है, एस एज सच यहाँ पर कुछ नजर नहीं आता प्रमोटर्स की सेलिंग के अलावा। बट एफ आईज ने यहाँ पर अच्छी खासी बाइंग करी है, इस चीज को थोड़ा सा इग्नोर नहीं करना है, इस चीज को थोड़ा सा याद रखिएगा। इसकी वजह से आप देखोगे कि जो शेयर यहाँ पर था, मैं अगर छह महीने का चार्ट लूँ तो शेयर जो यहाँ पर दो सौ रुपये के आसपास का लो बनाया वो यहाँ पर अभी तीन सौ रुपये के आसपास चल रहा है। तो एफ I की वजह से ही ये शेयर यहाँ पर चलता हुआ नजर आ रहा है। चार्ट की बात करेंगे, यहाँ पर चार्ट क्या कह रहा है, कब लेना है, कब बेचना है, कब नहीं लेना चाहिए, उससे रिलेटेड ही बातें करेंगे। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट और बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, लाइक कमेंट शेयर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इन नंबरों को नोट कर सकते हो, basic to advance course, WhatsApp group और पोर्टफोलियो साइज बड़ा है, साथ में काम करना है तो साथ में काम कर सकते हो। रामको सिस्टम, रामको सिस्टम की अगर मैं बात करूं तो रामको सिस्टम में आप देख सकते हैं एक टॉप बनाने के बाद यहाँ पर शेयर की अच्छी खासी पिटाई होती हुई नजर आई, ठीक है, यहाँ पर अलग ही दिखा रहा है, ठीक है, उस पर हम यहाँ पर नहीं जाएंगे, बट मैं यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ कि एक अच्छी खासी गिरावट हुई और बड़े-बड़े इन्वेस्टर भी निकल चुके हैं। तो यहाँ पर बड़े इन्वेस्टर्स को फॉलो नहीं करना है, आपको देखना जरूर है, बट यहाँ पर वो कब निकल जाएंगे, कब एंट्री करेंगे आपको पता भी नहीं चलेगी और आप फंसे रह जाओगे, ठीक है ना। तो इस चीज को भी आपको ध्यान रखना, अपनी बुद्धि लगानी है, अपनी नॉलेज लगानी है, क्योंकि आप अपनी नॉलेज के बेसिस पे ही आगे बढ़ेंगे, किसी और की नॉलेज के बेसिस पे, ठीक है ना, आप आगे नहीं बढ़ सकते, इस चीज को याद रखिएगा। बट अपनी नॉलेज लगाएंगे, साथ में अगर एक्सपर्ट का हाथ हो आपके साथ में, सपोर्ट हो, तो वो आपको गाइड कर सकता है कि ये अच्छा है ये बुरा है। जैसे कि मैं अपने इन्वेस्टर्स को, मैं अपने जो यहाँ पर मेरे साथ काम करता हूँ उन्हें गाइड करता रहता हूँ, ये अभी अच्छा है, ये बुरा है, मार्केट अभी बेकार है, मार्केट अभी अच्छी है। उस तरीके से गाइडेंस मिलना भी एक बहुत बड़ी बात होती है जो हमें नहीं मिली, बट आपको मिल रही है तो आप फायदा उठा सकते हैं। शेयर की बात करूं, अपने ग्रुप में ऑलरेडी ये शेयर मैं दे चुका हूं, ठीक है। इस भाव पे मैंने यहाँ पर ये शेयर को दिया था और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं शेयर अभी लगभग पंद्रह बीस रुपए यहाँ पर ऊपर भी चल रहा है। अच्छी खासा यहाँ पर नजर आता है ये share as a point of view. और यहाँ पर हम बात करूँ तो एक पैटर्न होता है थ्री सी पैटर्न, ठीक है, वो थ्री सी पैटर्न का यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ है। एज वेल एज मुझे क्या नजर आता है कि ये शेयर धीरे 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 करके यहाँ पर जा रहा है तीन सौ पिछहत्तर की तरफ, ठीक है। अगर कोई यहाँ पर लेना चाहता है तो सबसे पहली बात तो स्टॉप लॉस लगाइएगा। क्यों? क्योंकि इसके फंडामेंटल सपोर्ट नहीं करते, और जहाँ फंडामेंटल सपोर्ट नहीं करते वहां पर मेरा कन्विक्शन ज़्यादा नहीं होता, बट चार्ट अच्छा है तो इस वजह से ही ये शेयर को मैं आपको बता रहा हूँ। अभी अब मैं बता रहा था ना कि शेयर को बता क्यों रहा हूँ जो नेगेटिव है, तो एफ आई ने बाइंग की है, एज वेल एज यहाँ पर कुछ ऐसी एक्टिविटी होती हुई नजर आ रही है जो मैं अभी बात नहीं कर सकता, बट क्लास में मैंने सबको सिखा रखा है, जो सीखते हैं उन्हें पता है। तो यहाँ पर आप बाइंग करना चाहते हो, एक छोटा सा स्टॉप लॉस बीस रुपए का, अब थोड़ा सा महंगा हो गया है, तो जब यहाँ बताया था तब स्टॉप लॉस छोटा था, अब स्टॉप लॉस थोड़ा बड़ा है। तो यहाँ पर बीस रुपए के आसपास का स्टॉप लॉस, और जैसे जैसे चीजें बढ़ेगी तो टारगेट यहीं पर ही, और मुझे नहीं लगता इधर से ज्यादा यहाँ पर टारगेट बनने वाले हैं। मैं यहाँ पर ऐसे शेयर की जगह दूसरे शेयर को लेना पसंद करता हूँ। क्यों? क्योंकि फंडामेंटल सपोर्ट नहीं है। बट अगर ये शेयर इधर से भी ऊपर निकला तो याद रखिए ये पहला यहाँ पर टारगेट होगा पाँच सौ रुपए का, और शायद ये टच करते करते इस लाइन के आसपास आके रुक के फिर नीचे आए। और शायद आ, एक एक चीज और बताता हूँ, ठीक है ना, एक हाइक है। क्या हाइक है कि ये जब भी बड़े बड़े कोई इन्वेस्टर निकलता है ना, इन बड़े बड़े नामों से जब ये निकलते हैं तो याद रखिए शेयर में एक जंप आती है, और इन्होंने लास्ट क्वार्टर में निकले तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जब ये निकले तब यहाँ पर शेयर को भगाया गया। तो इसलिए ये एक आ, कह सकते हैं ना कि टोटका है, ठीक है, कि जब भी निकलते हैं तो शेयरों में यहाँ पर प्रमोटर्स निकलते हैं या फिर बड़े बड़े इन्वेस्टर निकलते हैं तो शेयर वहां पर उस टाइम भागते हुए नजर आते हैं, और वही इस शेयर के साथ होता हुआ नजर आया। यहाँ पर आप देख सकते हैं भाग रहे हैं, यहाँ पर है, बट ज़्यादा मुझे अभी तक है नहीं। अगर एक बार कंपनी के रिजल्ट आ जाएंगे पता चलेगा कि एग्जैक्टली चल क्या रहा है, उस केसेस में आपको अच्छे से यहाँ पर गाइड कर पाऊंगा। अगले क्वार्टर में एक बार और वीडियो बनाऊंगा, क्या यहाँ पर शायद फंडामेंटल चेंज होने वाले हैं, ठीक है, इस वजह से ऐसा कुछ हो रहा है, कंपनी यहाँ पर क्या अपने डेट को रिड्यूस कर रही है, इस वजह से यहाँ पर हो रहा है जो कि दिख नहीं रहा है, आ, तो वो सब चीज़ पता चलेगी ना, फिर यहाँ पर हम मजे आएंगे यहाँ पर काम करने में, ठीक है ना, इस पर्टिकुलर शेयर में। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करो। सीखने को यहाँ पर मिला होगा आपको कि यहाँ पर क्या सीखा है, ठीक है। इन नंबरों पर नोट कर लीजिए, WhatsApp group में ऐड हो जाइए और कोर्स करिए, सीखिए।
Thank you so much, God bless.